नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, प्राचीन काल में ऋषि मुनि पशु पक्षियों के द्वारा मिलने वाले संकेतों के बारे में बताते आए हैं। प्राचीन ऋषियों का मानना था कि घर पर आने वाले पशु पक्षी विशिष्ट प्रकार के शुभ या अशुभ संकेत देते हैं। पुराणों में ऐसे कई प्राणियों का वर्णन मिलता है जिनकी सवारी विविध देवी देवता करते हैं। यदि ऐसे प्राणी हमारे घर पर आते हैं तो हमें उस देवता के घर पर आने का संकेत देते हैं, अथवा हमें यह संकेत मिलता है कि हम पर उस देवता की विशेष कृपा बनी हुई है। वास्तुशास्त्र में भी घर पर पशु पक्षियों का आना शुभ और अशुभ माना गया है। कुछ पक्षी घर पर आने से हमें धन प्राप्ति के संकेत मिलते हैं, वहीं कुछ पक्षियों का घर पर आना बहुत ही अशुभ फल प्रदान करता है। इनमें से कुछ पक्षी तो मृत्यु सूचक भी होते हैं अथवा किसी बड़ी दुर्घटना की जानकारी देते हैं। यदि हम इन पक्षियों के द्वारा मिलने वाले संकेतों को समझ लेते हैं तो हम अपने जीवन को और भी अधिक सुखकर बना सकते हैं। साथ ही कुछ पक्षियों का घर पर घोंसला बनाना भी अत्यंत शुभ फलदायक होता है। ये सुख समृद्धि आने के सूचक होते हैं। जब भी आपके जीवन में कुछ अच्छा होने वाला होता है या फिर आपके घर का वातावरण अत्यंत पवित्र और सकारात्मक बन जाता है, तो यह पक्षी अचानक ही आपके घर में आने लगते हैं, क्योंकि पक्षी ऊर्जा की सूक्ष्म किरणों को महसूस करते हैं जो हम मनुष्य महसूस नहीं कर पाते। पक्षियों का हमारे सिर पर आकर बैठना अथवा घर की छत पर आकर बैठना भी विशिष्ट प्रकार का संकेत ही समझना चाहिए। इन्हीं मान्यताओं के आधार पर आज हम आपको बताने जा रहे हैं पांच ऐसे पक्षियों के बारे में जिनका आपके घर पर आना बहुत ही शुभ होता है। ये पक्षी संकेत देते हैं कि आपका बुरा समय अब समाप्त होने वाला है और आपके जीवन में खुशियां आने वाली है। लेकिन ध्यान रहे, आप इन पक्षियों को बिल्कुल कष्ट न दे अथवा इनके द्वारा बनाए हुए घोंसलों को भूल से भी ना तोड़े, अन्यथा इसके अशुभ फल ही आपको प्राप्त होंगे। श्री कृष्ण कहते हैं, मनुष्य का यह कर्तव्य होता है कि वह उसके आसपास रहने वाले पशु पक्षियों की सेवा करे, उनके लिए जल तथा अन्न का प्रबंध करे। तो चलिए जान लेते हैं हमारे घर पर कौन से पक्षियों का आना शुभ होता है। सबसे पहला है उल्लू। शास्त्रों के अनुसार उल्लू मां लक्ष्मी का वाहन है। वास्तुशास्त्र के अनुसार उल्लू का घर पर आना बहुत ही शुभ संकेत होता है। यह घर पर मां लक्ष्मी के आने का संकेत समझना चाहिए। आपको निकट भविष्य में बहुत अधिक धन की प्राप्ति हो सकती है। लेकिन यदि उल्लू आपके घर पर न बैठकर आपके घर के सामने बैठकर बोलने लगता है अथवा आवाज निकलता है तो इसे अशुभ संकेत समझना चाहिए। ये धन के नाश होने का इशारा करता है।
यदि किसी कार्य के लिए बाहर जाते वक्त रास्ते में उल्लू आपके पीछे चला जाए तो यह भी अशुभ संकेत होता है। आपको उस कार्य में असफलता मिलने की संभावना है। दूसरा पक्षी है कबूतर। वास्तुशास्त्र के अनुसार घर पर कबूतर का आकर बैठना शुभ संकेत होता है। कबूतर को प्रेम और यौन संबंधों से जोड़कर देखा जाता है, किंतु वास्तुशास्त्र के अनुसार घर पर कबूतर का घोंसला होना अशुभ होता है, क्योंकि कबूतर गंदगी फैलाने का काम करते हैं और जिस स्थान पर गंदगी होती है वहां पर मां लक्ष्मी निवास नहीं करती है। तीसरा पक्षी है चमगादड़। वास्तुशास्त्र के अनुसार चमगादड़ का घर पर आना अशुभ संकेत होता है। चमगादड़ घर पर आने से घर में क्लेश की स्थिति उत्पन्न होती है। परिवार के सदस्यों में वाद विवाद होने की संभावना होती है। चौथा पक्षी है चिड़िया। चिड़िया एक बहुत ही शांत पक्षी है, इसी कारण से इसे बहुत ही शुभ माना जाता है। अगर चिड़िया आपके घर में रोज आती है और चहकती है तो इसे शुभ संकेत समझना चाहिए। चिड़िया का घर में घोंसला बनाना सुख समृद्धि का सूचक है। आपके व्यापार में आपको बहुत अधिक लाभ प्राप्त होगा, लेकिन ध्यान रहे यदि घर में चिड़िया घोंसला बनाती है तो भूल से भी उसके घोंसले को ना तोड़े। पांचवा पक्षी है कोयल। कोयल की आवाज बहुत ही मधुर और सुरीली होती है। कोयल का घर पर आना अथवा घर के ऊपर बैठना बहुत ही शुभ माना गया है। यह संकेत है कि आपके मान सम्मान में वृद्धि होगी। कौवे का घर की छत पर बैठकर काव काव करना किसी मेहमान के आने का संकेत होता है, लेकिन कौवे का सिर पर बैठना अथवा चोंच मारना शुभ माना नहीं जाता है। जिस व्यक्ति के सिर पर कौवा बैठता है उसे शीघ्र ही अपमान का सामना करना पड़ता है। यदि घर की छत पर गिद्ध आकर बैठता है तो इसे बहुत ही अशुभ संकेत माना गया है। गिद्ध का घर की छत पर बैठना मृत्यु सूचक है। यह किसी रिश्तेदार की मृत्यु होने का संकेत देता है। तो दोस्तों, इस प्रकार से वास्तुशास्त्र में घर पर पक्षी आने के अलग-अलग संकेतों के बारे में बताया है। उम्मीद है आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपका धन्यवाद।